आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान का भाग इकतालीस, जिसमें हम कवर करेंगे टीकमगढ़ ज़िले को। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं टीकमगढ़ जिला। तो टीकमगढ़ जिला सागर संभाग के अंतर्गत आता है और इस ज़िले में दस तहसीलें शामिल हैं। कौन कौन सी? तो टीकमगढ़, बल्देवगढ़, निवाड़ी, पृथ्वीपुर, जतारा, पलेरा, ओरछा, खरगापुर, मोहनगढ़ और लिंघोरा आदि दस तहसीलें इस ज़िले के अंतर्गत आती हैं। चलिए नेक्स्ट है, देखते हैं टीकमगढ़ ज़िले की स्थिति के बारे में। तो यह पूर्व और दक्षिण पूर्व में मध्य प्रदेश के छतरपुर ज़िले और उत्तर में निवाड़ी ज़िले से और पश्चिम में उत्तर प्रदेश के ललितपुर ज़िले से घिरा हुआ है, ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं टीकमगढ़ ज़िले के क्षेत्रफल की, तो इस ज़िले का विस्तार 5048 वर्ग किलोमीटर तक है। बात करते हैं साक्षरता दर की, तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार टीकमगढ़ ज़िले की साक्षरता दर इकसठ दशमलव चार प्रतिशत है और यहाँ का लिंगानुपात एक हज़ार पुरुष पे 901 महिलाएँ यहाँ सम्मिलित हैं। बात करते हैं जनघनत्व की, तो यहाँ का जनघनत्व दो सौ छियासी वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों नेक्स्ट है, इसका प्राचीन नाम टेहरी है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, टीकमगढ़ जिले का प्राचीन नाम क्या है, तो वह टेहरी है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ जिले में तालाब व पर्वत अधिक मात्रा में होने के कारण इसे तालाबों का जिला और पर्वतों का जिला भी कहा जाता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। टीकमगढ़ जिले को तालाबों का जिला और पर्वतों का जिला भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इस जिले में तालाब व पर्वत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ जिले में स्थित तालाबों का निर्माण किसने करवाया? तो यह करवाया चंदेल शासकों द्वारा। दोस्तों ध्यान में रखिएगा। और इस तालाब का निर्माण वैज्ञानिक तकनीक से करवाया गया था, जिससे एक तालाब का पानी दूसरे तालाब में अंदरूनी रूप से जाता है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, भारत की प्रथम नदी तालाब जोड़ने वाली परियोजना टीकमगढ़ में शुरू की गई थी। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। भारत की प्रथम नदी तालाब जोड़ने वाली परियोजना मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ जिले से शुरू की गई थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ मध्य प्रदेश का एकमात्र जिला है जो उत्तर प्रदेश से सर्वाधिक सीमा साझा करता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा सर्वाधिक उत्तर प्रदेश से लगती है, तो वह टीकमगढ़ जिला है। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ जिले में स्थित ओरछा को प्राचीन समय में 1501 में यहाँ के प्रथम राजा रुद्र प्रताप ने राज्य के रूप में स्थापित किया गया था। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। टीकमगढ़ में जो ओरछा स्थान है उसको प्राचीन समय में 1501 में रुद्र प्रताप ने राज्य के रूप में स्थापित किया था, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है ओरछा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ओरछा किस नदी के तट पे है, तो ओरछा जो है वह बेतवा नदी के तट पर स्थित है।
और यहाँ ऐतिहासिक एवं धार्मिक स्थल हैं। कौन कौन से? तो देखिए, ओरछा का किला, चतुर्भुज मंदिर, राम मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर तथा जहांगीर का महल प्रमुख दार्शनिक स्थल हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, ओरछा में मध्य प्रदेश शासन ने रामायण संग्रहालय स्थापित किया है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो ध्यान में रखिएगा। रामायण संग्रहालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो टीकमगढ़ जिले के ओरछा नामक स्थान पे रामायण संग्रहालय स्थापित किया गया है। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ जिले में जो दो जैन तीर्थ स्थल हैं, कौन कौन से? तो ताला और पायो राजी, ये दोनों क्या हैं? जैन तीर्थ स्थल हैं जो टीकमगढ़ जिले में स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट है, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद टीकमगढ़ जिले की ओरछा तहसील में कुछ समय तक भूमिगत रहे हैं। दोस्तों बात करते हैं हम चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म कहाँ हुआ, तो इनका जन्म हुआ मध्य प्रदेश के झाबुआ ज़िले में और झाबुआ ज़िले के भाबरा गांव में इनका जन्म स्थल है, ध्यान में रखिएगा। और यह जो है टीकमगढ़ ज़िले की ओरछा तहसील में कुछ समय तक फरारी काटे थे, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की अयोध्या नगरी किसको कहते हैं? तो वह ओरछा को कहा जाता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। मध्य प्रदेश की अयोध्या नगरी किसे कहा जाता है? तो वह ओरछा को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मध्य प्रदेश का टीकमगढ़ जिला पीतल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, मध्य प्रदेश का टीकमगढ़ जिला पीतल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। बात करते हैं टीकमगढ़ जिले की नदियां के बारे में, तो यहाँ पर बेतवा, धसान, जमानी, बागरी और बरुआ आदि नदियां यहाँ से प्रवाहित होती हैं। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ जिले का औद्योगिक विकास केंद्र क्या है? तो वह प्रतापपुर है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रसिद्ध मदन सागर झील टीकमगढ़ जिले की जतारा तहसील में स्थित है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, टीकमगढ़ को बुंदेलों की शौर्य भूमि के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा इसको भी कि टीकमगढ़ जिले को बुंदेलों की शौर्य भूमि के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों इसके पहले हमने 40 भाग और बनाए हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के, अगर आपने उन्हें नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसे भी ज़रूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। टीकमगढ़ जिले के धार्मिक स्थल, तो यहाँ पर स्थित है प्राचीन शिव मंदिर, हरसिद्ध देवी लक्ष्मी मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, अरछू माता मंदिर, पायरा जी जैन तीर्थ स्थल, रघुवंश मणि मंदिर, राधिका रमण मंदिर आदि यहाँ के धार्मिक स्थल हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के नेक्स्ट भाग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।